हेलो फ्रेंड्स, Sam Samayik Ghatna Chakra के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। Most welcome to all of you. आज हम लोग अपने इकोनॉमिक्स के न्यू टॉपिक जनसंख्या एवं नगरीकरण, ठीक है, पॉपुलेशन एंड सिविलाइजेशन को पढ़ेंगे, अर्बनाइजेशन, ठीक है, पॉपुलेशन एंड नगरीकरण को अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन। क्लियर? अगर आपने पिछली ज्योग्राफी की क्लासेस देखी है, की है, तो ये सारे टॉपिक्स हम लोग कवर कर चुके हैं। क्योंकि इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, कॉमर्शियल ज्योग्राफी, ये सारी चीज़ों में अलग-अलग चीज़ें इकोनॉमिक्स की पार्टें आ रही हैं। Clear? So let's start with the जनसंख्या। विश्व के 2.4 प्रतिशत, 2.4% भौगोलिक क्षेत्र ज्योग्राफिकल एरिया है और विश्व में सातवां नंबर पे भारत की विश्व में 17.5% जनसंख्या निवासित है। क्लियर? इस पॉइंट का मतलब क्या हुआ कि पूरे विश्व का अगर ज्योग्राफिकल एरिया क्षेत्र देखें तो भारत का कितना परसेंट है? 2.4। अगर हम ज्योग्राफिकल एरिया क्षेत्र के हिसाब से देखा जाए तो पूरे विश्व में भारत का जो हिस्सा है, क्षेत्र है, वो कितना है? 2.4%। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट, विश्व में भारत का क्या है? सातवें नंबर पे देश है। सातवां नंबर मतलब क्षेत्र वाइज देखा जाए तो 2.4% कवर किया है। अगर 1 2 3 4 सीक्वेंस देखा जाए, सीक्वेंस के हिसाब से भारत का कौन सा नंबर है? सातवां। Clear? Number 2। Number 3, जितनी पूरे विश्व की जनसंख्या है उसका 17.5% पूरे विश्व की जनसंख्या का अगर 17.5% देखा जाए तो वो किसने कवर किया है? भारत ने। तो पूरे विश्व की साढ़े साढ़े सत्रह प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है। तो इस पॉइंट में, ठीक है, पहले वाले पॉइंट में हमारे 3 पॉइंट निकले। पूरे विश्व के हिसाब से एरिया वाइज देखा जाए भारत 2.4%, ठीक है, सीक्वेंस में सातवें नंबर पे, और पूरे विश्व की 17.5% जनसंख्या किसमें है? भारत में निवास करती है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, थोड़ा सा ठंडी आ रही है, गला वाला गड़बड़ हो रहा है, तो अगर कुछ डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में फिर से पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में I definitely clear the point. Okay, चलिए नेक्स्ट पॉइंट, यदि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या को भारत से पृथक किया जाए तो यह चीन, भारत, संयुक्त राष्ट्र America, that is your USA, और इंडोनेशिया के बाद, इंडोनेशिया के बाद पांचवा स्थान है। ठीक है, अगर विश्व से क्या किया जाए, उत्तर प्रदेश जितनी भी संख्या पूरे भारत में सबसे ज्यादा जनसंख्या किस स्टेट की है? हमारे यूपी की है। तो इस पॉइंट में कहा गया है कि अगर भारत की पूरी जनसंख्या में से यूपी की जनसंख्या हटा दी जाए, यदि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या को भारत से पृथक किया जाए तो यह चीन, भारत, अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद पांचवें स्थान पर आए। कौन आए? उत्तर प्रदेश। क्लियर हो रहा है? यूपी आए पांचवें नंबर पे। क्लियर? विश्व का सबसे बड़ा राष्ट्र होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पॉइंट, भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्य, ठीक है, कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश हम पहले भी बात कर चुके हैं, number one, Maharashtra number two, Bihar, Paschim Bengal and Andhra. ठीक है, 2011 की जनगणना जिसको अभी भी मान रहे हैं, जो जनगणना जिसे हम लेके चल रहे हैं, उसके हिसाब से देखा जाए तो भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन से हैं? UP, Maharashtra, Bihar, Bengal and Andhra. Next point, न्यूनतम जनसंख्या मिनिमम पॉपुलेशन वाले ये क्या थे? मैक्सिमम, ठीक, ये मिनिमम जनसंख्या वाले तीन राज्य सिक्किम, मिजोरम एंड अरुणाचल प्रदेश, हमारे नॉर्थ ईस्ट के तीनों स्टेट, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के तीनों state Sikkim, Mizoram and Arunachal Pradesh. Clear? चलिए नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले पांच राज्य। दशकीय वृद्धि हमने बात किया था जब हम ज्योग्राफी में पढ़ रहे थे, ठीक है, उसमें क्या होता है, दस साल का, ठीक है, दस साल का एक एवरेज निकालते हैं। दशक माने दस पता है आपको, तो दस साल का पूरा एवरेज निकाल के तब वो दशकीय वृद्धि होगी कि दस साल के पूरे एवरेज में कितना बढ़त या घटी घटा हुई है, ठीक है, ओके। सो सर्वाधिक मैक्सिमम डिकेडल, इसको और एक चीज कहते हैं इंग्लिश में डिकेडल ग्रोथ। क्या कहते हैं इसे? डिकेडल ग्रोथ। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले पांच राज्य कौन से हैं जिसमें कि दस सालों में देखा गया है वृद्धि हुई है? Meghalaya, Arunachal Pradesh, Bihar, Manipur and J and K. ये ऐसे पांच स्टेट हैं जिसमें कि सर्वाधिक दशकीय वृद्धि देखी गई है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, न्यूनतम दशकीय वृद्धि मिनिमम वाले, मिनिमम डेकेडल ग्रोथ वाले पांच राज्य कौन से हैं?
नागालैंड, केरल, गोवा, आंध्रा एंड सिक्किम। ठीक है, मिनिमम डेकेडल ग्रोथ वाले कौन से पांच राज्य हैं? नागालैंड, इट इज नागालैंड लिखा है, it is Naga, Nagaland, Kerala, Goa, Andhra Pradesh and Sikkim. Next point, something setting is over here. Okay, सर्वाधिक लिंग अनुपात, इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं। It is your sex ratio. सर्वाधिक लिंग अनुपात वाले पांच राज्य, जिसमें कि हमने इसके बारे में बात किया था, फिर से रिवाइज कर दे रही हूँ। एक हजार चौरासी का मतलब हुआ एक हजार में फीमेल्स हैं, एक हजार मेल्स, ठीक, उस पर कितनी फीमेल्स हैं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मैक्सिमम ग्रोथ की बात की जा रही है। क्लियर, सर्वाधिक लिंग अनुपात की बात की जा रही है, तो इसके हिसाब से केरल एक हजार पे एक हजार चौरासी महिलाएं, तमिलनाडु एक हजार पुरुषों पे नौ सौ छियानवे महिलाएं, आंध्रा एक हजार पे नौ सौ तिरानवे महिलाएं, छत्तीसगढ़ एक हजार पे नौ सौ इक्यानवे महिलाएं और मेघालय में नाइन एटी नाइन, नौ सौ नवासी। क्लियर, तो ये क्या है, मैक्सिमम सेक्स रेशियो जो है, मिनिमम सेक्स रेशियो आई है, इसमें क्या है, हरियाणा एक हजार पुरुष हैं और महिलाएं कितनी हैं, आठ सौ उन्यासी। जम्मू कश्मीर एक हजार महिलाएं, सॉरी पुरुष हैं, आठ सौ नवासी। ठीक है, सिक्किम एक हजार पे आठ सौ नब्बे महिलाएं, पंजाब आठ सौ पंचानवे एंड यूपी नौ सौ बारह। एक हजार पुरुषों पे यूपी में नौ सौ इक्यानवे महिलाएं हैं। ठीक है, ये इनका लिंग अनुपात, ये सेक्स रेशियो है। क्लियर, नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक साक्षर, साक्षरता। ओके, what is this साक्षरता, हमने इसके बारे में पहले ही पढ़ा है। साक्षरता दर आपका, सॉरी, सर्वाधिक साक्षरता दर वाले पांच राज्य, मतलब लिटरेट, लिटरेसी, पढ़े लिखे। सो केरल नंबर वन, 94% लोग यहाँ पढ़े लिखे हैं। Mizoram number two, 91.3%, Goa number three, Tripura number four, 87.2% and Himachal 82.8%। ये टॉप फाइव ऐसे स्टेट है भारत के जो कि साक्षर हैं, लिटरेट हैं। यहाँ की इतनी परसेंट पॉपुलेशन पढ़ी लिखी है। जो आपको परसेंटेज में सब दिया जा रहा है ना, इसका मतलब है कि यहाँ के इतने लोग क्या हैं, पढ़े लिखे हैं, लिटरेट हैं, एजुकेटेड हैं।
नेक्स्ट, न्यूनतम साक्षरता वाले, ठीक है, मिनिमम पढ़े लिखे, कम पढ़े लिखे वाले, देखिए आ गया बिहार। बिहार में टोटल पॉपुलेशन का 61.8% पढ़े लिखे हैं। अरुणाचल 65.4, राजस्थान 66.1, झारखंड 66.4 एंड आंध्रा 67%। इन पांचों स्टेट में क्या है, सबसे कम साक्षरता दर है। क्लियर? ओके, नेक्स्ट पॉइंट, न्यूनतम महिला साक्षरता दर, मिनिमम फीमेल लिटरेसी रेट, मतलब एम एफ एल आर। तीन राज्य, बिहार में सिर्फ 51% लेडीज पढ़ी लिखी हैं, राजस्थान 52, झारखंड 55, ठीक है। यहाँ महिलाओं की एजुकेशन के बारे में, साक्षरता के बारे में बताया गया है, इतनी महिलाएं यहाँ पे, इतने परसेंट महिलाएं यहाँ पे साक्षर हैं, लिटरेट हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश के 10 लाख से भी अधिक जनसंख्या वाले महानगर, ठीक है, उत्तर प्रदेश में क्या है, अभी पहले ही बताया कि it is the most populated state of the country. Clear? यहाँ पे कई ऐसे जिले हैं जिसमें 10 लाख के ऊपर पॉपुलेशन है। टॉप 4 कौन से हैं? ऑलमोस्ट सारे दिए हैं इसमें। सो, कानपुर की भी 1 लाख 10 लाख से ऊपर है। Number 2 Lucknow, number 3 Ghaziabad, चौथे पे आगरा, पांचवें पे वाराणसी आपका बनारस, छठे पे मेरठ एंड सातवें पे इलाहाबाद। क्लियर? तो ये यू-, तो यूपी के ऐसे 7 जिले हैं जिनसी, जिनकी जनसंख्या 10 लाख से अधिक है। ये यूपी के महानगर हैं। क्लियर? ओके, नेक्स्ट, महाराष्ट्र में देश की सर्वाधिक शहरी जनसंख्या की कुल शहरी जनसंख्या इतनी रहती है, मतलब पूरे महाराष्ट्र में सर्वाधिक शहरी जनसंख्या निवास करती है। कितनी है? 58.81, अट्ठावन दशमलव एक आठ एक मिलियन, अ, जनसंख्या क्या करती है यहाँ पे शहरों में निवास करती है। टोटल देखा जाए 13.5 of the total population. Okay, जिसके पश्चात उत्तर प्रदेश में महाराष्ट्र के पास कौन, महाराष्ट्र के बाद इसका नंबर है यूपी में, महाराष्ट्र में 58.81 था नंबर 1, यूपी नंबर 2 44.49 मिलियन, चौवालीस दशमलव चार नौ मिलियन आबादी यहाँ निवास करती यूपी में। थर्ड नंबर पे तमिलनाडु चौंतीस दशमलव बानवे नौ दो मिलियन, नंबर 4 पश्चिम बंगाल उनतीस दशमलव जीरो नौ मिलियन आबादी, शहरी आबादी यहाँ पे निवास करती है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अनुसार देश की जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का अनुपात 68.1% है, जबकि शहरी का 32%। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
ये क्वेश्चन, ये पॉइंट कई बार कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। क्लियर? कई बार ये पूछा गया है कि भारत की कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत शहरी है और कितने प्रतिशत ग्रामीण जनसंख्या निवास कर रही है। तो ग्रामीण कितनी है? 68.8% प्रतिशत जनसंख्या क्या है वो गांव में निवास करती है, और शहरों में बाकी की thirty two point, thirty one point two. अगर इन दोनों को आप जोड़ोगे कितना आएगा? क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्लियर हो रहा है ना? तो ये आपका 100 आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, ओके, जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शहरी प्रतिशतता परसेंटेज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मैक्सिमम लोग किस शहर में हैं? ओके, स्टेट में है, सॉरी गोवा। मैक्सिमम देखा जाए तो गोवा में 62%, मिजोरम नंबर 2 52%, तमिलनाडु fifty, forty eight percent and Kerala your four, forty seven percent, last में महाराष्ट्र 45%। ठीक है, इस पॉइंट का मतलब ये हुआ बच्चों कि अगर हम लोग ग्या-, 2011 की जनगणना के अनुसार देखें, जनसंख्या में सर्वाधिक शहरी परसेंटेज वाले राज्य कौन-कौन से हैं? Goa number 2, Mizoram number 2, sorry Goa number 1, Mizoram number 2, Tamil Nadu 3, Kerala 4 and Maharashtra 5। Clear? Next point, Uttar Pradesh में ग्रामीण जनसंख्या कितनी रहती है? 77.7। उत्तर प्रदेश में गांवों की जनसंख्या, ग्रामीण जनसंख्या मतलब कितने परसेंट लोग गांव में निवास करते हैं, कितने हैं? 77.7% पॉपुलेशन पूरे यूपी की सिर्फ गांव में निवास करती है। बाकी की twenty three point, twenty two point three, twenty two point three आपकी बाकी शहरों में निवास करती है। क्लियर? ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट, 2011 की जनगणना के अनुसार न्यूनतम पुरुष साक्षरता, सबसे कम पुरुष की साक्षरता लिटरेसी रेट कहाँ पे? Minimum male literacy rate Bihar. ठीक है, बिहार का सबसे कम है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, मेक अ नोट। 2011 की जनगणना के अनुसार मिनिमम मेल लिटरेसी रेट, सबसे कम न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर कहाँ की है? बिहार के 71.2। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक महिला साक्षरता 92%, पुरुष की देखिए अगर टोटल में देखा जाए तो केरल में मैक्सिमम कहाँ है? मैक्सिमम सबसे लिटरेट कौन सा था? केरल था, हमने पढ़ लिया पहले ही। इसमें कि फीमेल की, महिला की कितनी है? 92.1% लेडीज वहां की एजुकेटेड हैं, लिटरेट हैं, ओके। और 96%, 96.1% मेल वहां के लिटरेट हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य की है? इंपॉर्टेंट, मेक अ नोट, आप नोट कर लीजिए, सर्वाधिक जनसंख्या महाराष्ट्र की है। क्लियर? सर्वाधिक अनुसूचित जाति की संख्या के प्रतिशत कितने हैं? मैक्सिमम अनुसूचित जाति एससी, मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट किस स्टेट में निवास करते हैं? किसमें करते हैं? पंजाब में। क्लियर? ये सारे टू द पॉइंट आंसर है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके ओके, दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशतता वाला देश कौन सा है? श्रीलंका। इसका मतलब हुआ साउथ एशिया में हम लोग निवास करते हैं, इंडिया भी साउथ एशिया में ऑलमोस्ट आ रहा है। तो इस साउथ एशिया में जितनी भी कंट्रीज हैं, इसमें पूछा गया है कि मैक्सिमम किस देश के लोग हैं जो वृद्ध, ज्यादा वृद्ध हैं, किस देश के पॉपुलेशन में मैक्सिमम ओल्ड लोग हैं, बूढ़े लोग हैं, तो किस देश में है? श्रीलंका। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कैन बी आस्क, एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक अनुसूचित जन जाति के उत्तर प्रदेश, एक मिनट, सर्वाधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है। There is a controversy in both the questions, I make a note, मैं इसे चेक करके फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूंगी। Clear? It might be a typing mistake also. Okay, next point, Haryana और तथा पंजाब में कोई भी अनुसूचित जाति नहीं निवास करता है। तो भारत में ऐसे कौन से दो स्टेट हैं जहां कोई भी एसटी नहीं है? तो कौन से हैं? इंपॉर्टेंट, हरियाणा एंड पंजाब में शेड्यूल्ड ट्राइब्स अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। किस राज्य में? हरियाणा एंड पंजाब। क्लियर? वर्तमान में विश्व का सर्वाधिक अर्बनाइज्ड देश, नगरीकृत, ठीक है, विश्व का इस समय का प्रेजेंट का विश्व का सबसे ज्यादा नगरीकृत अर्बनाइज्ड देश कौन सा है? That is your Singapore. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। दक्षिण एशिया का सर्वाधिक, ओके, अब साउथ एशिया की बात आ जाए तो साउथ एशिया का सर्वाधिक नागरिक देश कौन सा है? मालदीव।
क्लियर? विश्व का पूछा जा रहा है तो सिंगापुर, और ये दक्षिण एशिया का तो मालदीव। कंफ्यूज मत होइएगा, सारे पॉइंट एक दूसरे से ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। ओके, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सर्वाधिक कहाँ की है? इसे कहते हैं लाइफ एक्सपेंसी रेट, मतलब किस देश के जो लोग, किस देश के लोग उनमें क्या है जीवन प्रत्याशा, कितनी उम्र तक, मैक्सिमम उम्र तक जीते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ भारत में 60, 70, मैक्सिमम 80, ठीक है, लेकिन जापान में ऑलमोस्ट 100 पार हो जाते हैं। तो अगर जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सर्वाधिक देखा जाए तो किसमें है, किस देश में? जापान में। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में दशकीय वृद्धि कितनी हुई थी? ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डिकेडल ग्रोथ, दशकीय वृद्धि भारत में कितनी थी? That is your seventy, seventeen point seven. Clear? Important है, प्लीज ये पूरी स्लाइड इंपॉर्टेंट है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे आप नोट कर लीजिए। ये 1.11 लाइनर एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। सिंगल सिंगल पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इसमें आप कोई भी पॉइंट छोड़ नहीं सकते हो। क्लियर? चलिए नेक्स्ट स्लाइड। वर्ष 2021 को महान विभाजन का वर्ष कहा गया। इसे इंग्लिश में ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड, क्योंकि इस वर्ष में जनसंख्या की दृष्टि वृद्धि ऋणात्मक रही, ठीक है, माइनस में रही, पॉपुलेशन हर साल बढ़ रही थी, लेकिन दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, उन्नीस सौ इक्कीस में ये माइनस में रही। क्यों? क्योंकि कोरोना जैसी प्लेग महामारी, प्लेग महामारी 2021 में आई थी, जिसमें करोड़ों लाखों लोग मारे गए थे। जैसे इस समय कोरोना हुआ था लास्ट ईयर, कोरोना से इतने लोगों को प्रभावित हुए लोग, कई लोग मारे गए, कई हजार लाखों लोग मारे गए। ऐसी एक महामारी दो उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी, आज से 100 वर्ष पहले, तभी आपकी पॉपुलेशन माइनस में गई। इसीलिए उन्नीस को, उन्नीस सौ इक्कीस को महान विभाजन का वर्ष या ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड कहा जाता है। अब हो सकता है जो हमारी अगली जनगणना बने उसमें भी दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार इक्कीस का भी वर्ष शायद ऐसे ही कुछ लिख के लाए। क्लियर? ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ। क्लियर?
सो, हो सकता है वर्ष 2021 में भी ऐसी पॉपुलेशन माइनस में आए, ठीक है, क्योंकि ये जब महामारियां होती है ना तो कई लाख लोग मारे जाते हैं, जैसे कि अभी कोरोना में मारे गए और सन 1921 में प्लेग में मारे गए। मतलब 100 साल बाद कुछ ऐसा है, 1821-22 में भी ऐसे ही कुछ हुआ था, 1921 में भी ऐसा हुआ और 2021, 2020-21 में भी कुछ ऐसा ही रहा। तो यही एक रीज़न था कि पॉपुलेशन बढ़ने की बजाय पहली बार माइनस में आई। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2021 के 11 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व, मिनिमम पॉपुलेशन डेंसिटी वाले पांच राज्य, ठीक है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले हम बारे में पढ़ चुके थे कि क्या है ये। छोटे से एरिया में, अगर छोटे एरिया में अब मान लीजिए एक किलोमीटर का एरिया है सपोज कीजिए, उसमें अगर 10 लोगों या 20 लोगों या हम कह रहे हैं 100 लोगों की जगह है, उसमें अगर 1000 लोग रहेंगे तो क्या होगा? तो इसी से हम क्या निकालते हैं, जनसंख्या घनत्व, कितने एरिया में कितने लोग रह रहे हैं। क्लियर? तो इस पॉइंट में है कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले पांच राज्य कौन से हैं, और नंबर वन पे अरुणाचल प्रदेश। क्लियर? मिनिमम लोग, मतलब अगर एक किलोमीटर माना गया है तो एक किलोमीटर के एरिया में सत्रह लोग, मिनिमम की बात हो रही है। सेकेंड नंबर पे मिजोरम, यहाँ बावन लोग, सिक्किम में छियासी तीसरे नंबर पे, चौथे पे नागालैंड एक सौ उन्नीस और पांचवें पे हिमाचल एक सौ तेईस। तो यहाँ पे क्या बात हो रही है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले पांच राज्य हैं। जनसंख्या 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले राज्य, ठीक है, अभी तक न्यूनतम पढ़ रहे थे, अब मैक्सिमम में आ गए। अब देखिए बिहार में उसी एक किलोमीटर के रेंज अगर माना जाए, अगर हमने उसको स्टैंडर्ड माना है तो उसी के हिसाब से उतनी ही जगह में जहां पर कि पिछली स्लाइड में ग्यारह लोग थे हमारे मिजोरम में, वहीं पे यहाँ बिहार में ग्यारह सौ छह लोग हैं। सोचिए, इमेजिन कीजिए, ठीक है। देखिए अरुणाचल में वही जगह क्या थे, उसी एरिया में एक किलोमीटर की रेंज अगर माने हैं, उसी एरिया में सत्रह लोग थे, और मैक्सिमम में बिहार में उसी जगह में एक किलोमीटर के क्षेत्र में ग्यारह सौ छह लोग। बंगाल एक हज़ार अट्ठाईस, केरल आठ सौ साठ, यूपी आठ सौ उनतीस। तो ये हमारे सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले राज्य हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में साक्षरता दर 73% टोटल है। अगर लिटरेसी रेट पूछा जाए, भारत का लिटरेसी रेट या लिटरेसी रेट ऑफ इंडिया या भारत का साक्षरता दर, तो कुल कितना है, तिहत्तर दशमलव प्रतिशत, और जिसमें कि eighty point nine, eighty eighty point nine percent पुरुषों का है और sixty four point six percent महिलाओं का है। क्लियर? केरल राज्य के बाद बिहार, केरल राज्य के बाहर बिहार, पश्चिम बंगाल का वर्धमान जिला प्रथम पूर्व, it is not Bihar, यहाँ पे ये बाद है। केरल राज्य के बाद अगर देखा जाए तो पश्चिम बंगाल का वर्धमान जिला है, ठीक है। अगर हम केरल स्टेट को छोड़ देते हैं उसके बाद पश्चिम बंगाल का वर्धमान एक ऐसा एकमात्र जिला है जो पूर्ण साक्षर जनपद है, मतलब कि यहाँ हंड्रेड परसेंट लिटरेसी है, यहाँ के सब लोग साक्षर हैं, पढ़े लिखे हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज मेक अ नोट, इसको नोट कर लीजिए। केरल के बाद अगर मैक्सिमम लिटरेसी रेट पूछा जाए तो पश्चिम बंगाल का वर्धमान जिला है जो कि पूर्ण साक्षर जनपद घोषित हुआ है। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश की, हम लोग यूपी की वो पढ़ रहे हैं, यूपी स्पेशल में मान लीजिए तो यूपी की साक्षरता दर कितनी है? 67.7 परसेंट, 67.7 परसेंट यूपी की साक्षरता दर है। क्लियर? उत्तर प्रदेश में पुरुषों की साक्षरता दर कितनी है? 77.3 परसेंट पुरुषों की साक्षरता दर है, वहीं महिलाओं की 57.2 परसेंट। क्लियर? क्लियर हो रहा है? बहुत तेज तो नहीं जा रहे हैं, थोड़ा फास्ट इसलिए है बच्चे कि हम लोगों ने ये सारी चीज़ें पहले ज्योग्राफी में पढ़ चुके हैं, सिर्फ आपको यहाँ पे क्विक रिवीजन है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट, गौतम बुद्ध नगर। यूपी का गौतम बुद्ध नगर एकमात्र यूपी का ऐसा जनपद है जो कि क्या है, सर्वाधिक साक्षर है। यहाँ के मैक्सिमम लोग पढ़े लिखे हैं। इसका रेट कितना है? एट्टी पॉइंट अस्सी दशमलव एक दो प्रतिशत लोग यहाँ पढ़े लिखे हैं। मतलब यूपी का गौतम बुद्ध जिले में लगभग 80 प्रतिशत लोग साक्षर हैं, पढ़े लिखे हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक साक्षरता दर वाले पांच राज्यों के संदर्भ में अगर देखा जाए, यूपी के पांच शहर, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, यूपी के पांच शहर, गौतम बुद्ध नंबर वन हम पढ़ चुके, कानपुर नगर number two, Auraiya number three, it is near Kanpur, Etawah number four, ये भी कानपुर के आसपास, एंड पांचवा गाजियाबाद। तो यूपी के ये पांच शहर ऐसे हैं जो कि मैक्सिमम एजुकेटेड हैं, साक्षर हैं, Gautam Buddh Nagar, Kanpur Nagar, Auraiya, Etawah and Ghaziabad. Clear? Next point, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार यूपी के, उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य जिले, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जहां पे महिला साक्षरता दर न्यूनतम है? तो यूपी में स्वास्थ्य जिले में महिला साक्षरता दर न्यूनतम है, कितनी है? 34.8 परसेंट। स्वास्थ्य जिले में सिर्फ चौंतीस दशमलव आठ प्रतिशत महिलाएं एजुकेटेड हैं, पढ़ी लिखी हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश का न्यूनतम सर्च, ये हमने वही पॉइंट है, ओके, महिलाओं का यहाँ पे था बात, ठीक है, यहाँ की महिलाएं कुल कितनी है? 34.8% है। अगर टोटल देखा जाए यूपी में सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है? Minimum educated rate, minimum literacy rate किस शहर का है? तो वो भी स्वास्थ्य का है, छियालीस दशमलव सात प्रतिशत। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, यूपी का सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला कौन सा है? ओके, यूपी के किस जिले में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, यूपी का किस जिले का मैक्सिमम सेक्स रेशियो है? तो मैक्सिमम सेक्स रेशियो लिंग अनुपात जौनपुर का है, इसमें दस सौ चौबीस है, मतलब एक हजार पुरुष हैं और एक हजार चौबीस महिलाएं हैं। क्लियर? जौनपुर जिले का, जो कि यूपी में, उत्तर प्रदेश का है। Okay, next point, Uttar Pradesh का न्यूनतम जन घनत्व वाला जिला, मिनिमम डेंसिटी, ओके, तो मिनिमम जनघनत्व किसका है? ललितपुर, ललितपुर का है। ओके, दो सौ बयालीस। नेक्स्ट पॉइंट, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंग अनुपात कितना है? हम पढ़ चुके थे, नौ सौ तिरालीस है। क्लियर? 2001 एवं 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट किस स्टेट में पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में। क्लियर? अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है, दोनों ही पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट कई बार रिपीट हो गया है, ठीक है, कि 2001 से 2011 के बीच में देखा गया तो मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति के लोग किस देश, प्रदेश में पाए जा रहे हैं, किस राज्य में? उत्तर प्रदेश में। क्लियर? ओके, अब कुछ यहाँ पे नेशनल पार्क है, वो नेशनल पार्क किस राज्य में है, कहाँ पर है, हम देखते हैं। क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। Corbett national park Uttarakhand, Bandipur Karnataka, Manas Assam, Manas is famous for क्या है वहां? Ranthambore Rajasthan, Simlipal Orissa, Sundarban Paschim Bengal, Kanha national park MP, Melghat Maharashtra, Periyar Kerala. ठीक है, सिर्फ आपको इसका स्क्रीनशॉट लेके डायरेक्टली इसके नाम याद करने हैं। Sariska Rajasthan, Dudhwa Karnataka UP, Dudhwa national park कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। ओके, बांधवगढ़ एमपी, भद्रा कर्नाटक, अन्नामलाई तमिलनाडु, कांजीरंगा असम, मानस के बाद Sahyadri Maharashtra, Bor Maharashtra, Rajaji national park Uttarakhand. Clear? तो ये पिछले दो स्लाइड आपको एकदम बिना सोचे समझे याद कर डालनी, रट डालनी है। किसी भी स्टेट का नाम दे देगा कि ये नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो आपको आना चाहिए। ठीक है, ओके, नेक्स्ट पॉइंट, अप्रैल 1973 में बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया, जिसका उद्देश्य क्या था? बाघ को समाप्त होने से बचाना। तो 1973 में एक योजना शुरू की गई जिसका उद्देश्य था बाघों को बचाना। नेक्स्ट पॉइंट, भारत का सबसे बड़ा बाघ आवास कहाँ है? कहाँ है? आंध्र प्रदेश में, जो कि अब तेलंगाना में हो गया है। कहाँ पर? नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, उसका नाम क्या है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। आपने श्रीशैलम मल्लिकार्जुन सुना होगा, ज्योतिर्लिंग, शिव जी के 12 ज्योतिर्लिंग हैं ना हमारे यहाँ, तो उन 12 ज्योतिर्लिंगों में एक मल्लिकार्जुन है, ठीक है। तो ये जो विश्व भारत का सबसे बड़ा बाघ आवास है, ये भी कहाँ पर है? उसी जगह पर है, जो कि पहले आंध्र में था, now it is in Telangana, और उसका नाम क्या है? Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve. Clear? Important point है। नेक्स्ट पॉइंट, गिर नेशनल, गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात, सब लोग जाते हैं। गिर फॉरेस्ट कहाँ पर है? गुजरात के जूनागढ़ में स्थित है। ये एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। तो Gir national park is famous for एशियाई टाइगर्स, ठीक है, निवास में। केवला देव, अभी अलग-अलग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, इसके आपको नाम याद करके रखने पड़ेंगे। केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान पार्क, जिसे पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य कहा जाता था। ओके, केवलादेव घाना का ही नाम पहले क्या था? भरतपुर पक्षी अभयारण्य, जिसका नाम बदल के अब केवलादेव घाना राष्ट्रीय पार्क रख दिया गया है। ये कहाँ पर है? अगर इसका नाम पहले भरतपुर था तो ऑब्वियस सी बात है ये भरतपुर में ही होगा, Bharatpur in Rajasthan. Jatropha, Pongamia and सूरजमुखी की खेती बायोडीजल के लिए की जाती है। जट्रोफा सब पेट्रोकेमिकल प्लांट है, पेट्रो वाले हैं। पोंगामिया एंड सूरजमुखी, इन सब की खेती किसमें काम आती है, किसके लिए की जाती है? बायोडीजल इनसे प्राप्त होता है। पांच मौसमों का बाग मेहरौली के समीप स्थित है। ओके, एक क्वेश्चन मान लीजिए पूछ लिया गया, थोड़ा अलग से पॉइंट है कि पांच मौसमों का बाग कहाँ पे पाया जाता है या कहाँ है, तो कहाँ पर है? मेहरौली। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेक अ नोट। क्लियर? अब ये बाकी के राष्ट्रीय उद्यान, कांजीरंगा किस लिए फेमस है? ठीक है, अभी तक हमने राष्ट्रीय उद्यान पढ़े, अभ्यारण्य पढ़े और वो कहाँ किस राज्य में है ये देखा। अब ये देखा जा रहा है किसमें कौन है। कांजीरंगा कहाँ था? असम, गिर गुजरात, सुंदरबन बंगाल, पेरियार केरल। ठीक है, अब देखते हैं कांजीरंगा इज फेमस फॉर दो सींग वाले गेंडा। क्लियर? गिर फॉरेस्ट शेर के लिए, सुंदरबन बाघ के लिए और पेरियार हाथी के लिए। ठीक है, इतने सारे यहाँ पे इन अभ्यारण्य राष्ट्रीय पार्क में ये मुख्य यहाँ पे क्या कौन से पशु संरक्षित किए जा रहे, रिजर्व किए जा रहे हैं? तो इन इन नेशनल पार्क में कांजीरंगा में गेंडा, गिर में शेर, सुंदरवन में बाघ और पेरियार में हाथी। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट, भारत का राष्ट्रीय समुद्रिक पार्क कहाँ स्थित है? भारत का राष्ट्रीय सामुद्रिक पार्क कच्छ में स्थित है। ठीक है, क्लियर? पेरियार गेम अभयारण्य किस लिए फेमस है? अभी हमने पढ़ा। ये सारी स्लाइड्स बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, इसे आप या तो नोट करते चलिए वरना स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए। इनमें से दो तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं, चाहे किसी भी एग्जाम में हो। क्लियर? ओके। पेरियार गेम अभयारण्य is famous for जंगली हाथियों के लिए पेरियार है, हम पहले भी पढ़े हैं। चिन्नार वन्य जीव अभयारण्य कहाँ पर है? केरल में। ठीक है। तमिलनाडु का पक्षी विहार कारीकिली में अवस्थित है। अब तमिलनाडु में पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो कारीकीर में, कारीकिली में। एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? एक सींग वाला गेंडा पश्चिम बंगाल एवं असम में पाया जाता है। ठीक है। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में स्थित है, नेशनल पार्क है। फूलों की घाटी वेरी इंपॉर्टेंट, फूलों की घाटी कहाँ है? उत्तराखंड में है। Clear? Okay, next point, Rajasthan में साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है। ठीक है, अगर पूछा जाए साइबेरियन सारस जो बर्ड होती है, ठीक है, पक्षी, तो साइबेरियन सारस बर्ड्स के लिए सबसे आदर्श स्थान कौन सा है? तो राजस्थान है। ठीक है, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर है? It is Bannerghatta जैविक उद्यान बंगलुरु, बंगलुरु कर्नाटक में है। पूछा जाए विश्व भारत का पहला तितली उद्यान कहाँ है? तो भारत का पहला तितली उद्यान बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान है, जो कि बंगलुरु कलकत्ता में स्थित है। क्लियर? अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट वो हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये सारे वन लाइनर क्वेश्चन है, इजली आपको आएंगे। क्लियर? देखिए इनके ये आपके निजारे नेशनल जैव जैव मंडल स्थल है, इसे कहते हैं बायोस्फीयर रिजर्व्स, जिसे कि हिंदी में कहेंगे जैव मंडल स्थल। अब देखिए नीलगिरी की स्थापना कब हुई? नीलगिरी की नहीं, आप कह दीजिए ज्योग्राफिकल एरिया, वो नहीं, नीलगिरी नामक जैवमंडल स्थल की स्थापना कब हुई? 1986 में। नंदा देवी की 1988 में, सुंदरबन पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ नवासी में, कंचनजंगा 2000 में। ठीक है, तो ये चार भारत के इंपॉर्टेंट जैव मंडल हैं, जैव मंडल स्थल है और ये उनके स्थापना के दिवस हैं। ठीक है, ओके चिल्ड्रन, बाकी की क्लास हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.